तो बंदग संकट पर दुनिया को कल तक उम्मीद थी लेकिन आज बंदग संकट के साथ साथ अलपयुद विराम भी मुश्किल में पढ़ता जा रहा है और इसकी वजाए हमास की वो जिद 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 ने धार्मिक्स थलों के नीचे भी मिसाइल लाब का निर्मान कर दिया है आपको हमास का वो पातालोग दिखाएंगे जिसके बलबूते हमास ने इसरेल को खूब परेशान किया है साथी आपको ब्यौरा देंगे हमास के आर्थिक सामराज्य का हमास को किनकिन देशों ने कितनी मदद दी है कैसे हमास की तहशत परवान चड़ती गई डीजेल होंगी आपके सामने लेकिन सबसे पहले इसरेल गाजा युद्ध की बड़ी खबरे आपके सामने रखते हैं जो हमास की स्ट्राइक का नया विडियो देखिए क्योंकि हमास की इंटेलिजन्स ऑफिस पर हमले को लेकर ये तस्वीरे सामने आई हैं और गाजा पट्टी में कई इमारते कैसे तबाह हो गई ये तस्वीर देखिए लेबनान मोर्चे पर भीशन युद्ध को लेकर खबर ये कि इस्रेली सेना की जबरदस एस्ट्राइक हुई है तस्वीरे आपके सामने उसी एस्ट्राइक की जहां लेबनान मोर्चे पर भी भीशन युद्ध जारी है इस्रेली सेना की ये स्ट्राइक है पुल्ला के खिलाव बारूदी आक्शन की शिर्वाद जहां इस्रेली हमले में टॉप लीडर के बेटे की मौद और इजबुला लीडर मुहमद राद का बेटा मरा गया है आपको बता दे पेथ यहुन के एक घर में राद का बेटा चिपा हुआ था इस्रेली बंबारी में पूरे इलाके को तबाह कर दिया गया